Hello friends, I am PUSHPENDRA DHAKAD, स्वागत करता हूं आपका Fly high academy Bhopal में। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे धातु के टाइप। जी हाँ, संस्कृत में क्या है, जितना उसका बेसिक अगर अच्छा है हमारा, उतना ही हमारे लिए भी अच्छा है, क्योंकि नहीं तो इतना कन्फ्यूज़न हो जाएगा आपको, इतना कन्फ्यूज़न हो जाएगा आप समझ भी नहीं सकते कितना कन्फ्यूज़न हो जाएगा। तो धातु, हम नॉर्मली धातु को धातु समझते हैं, जैसे इंग्लिश में वर्ब होता है हम उसको धातु मान लेते हैं, लेकिन संस्कृत में ऐसा सीन नहीं है। धातु जो होती हैं वो आपकी तीन तरीके की होती हैं। इसमें जो आपका तीन तरह के का प्रत्यय, धातु बेसिकली तीन तरह की होती हैं, बट उसमें दो तरह का प्रत्यय लगता है। जब दो तरह के प्रत्यय लगते हैं तो वो उस तरीके से उस चीज़ को फॉलो करते हैं। अब जब हम लकार बनाते हैं कि भू धातु का लोट लकार बनाइए या फिर लंग लकार में बताइए या फिर इस धातु का इस लकार में बताइए, उस लकार में बताइए, तो जब पेपर में आता है तो खासकर जब उन पेपर में जब टेट का एग्ज़ाम होता है या फिर आपका जो बेसिकली कोई कोई भी छोटी क्लास उसमें अगर होता है तो वहाँ पर हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये धातु को हम इसमें लिख रहे हैं या वो धातु को हम उसमें लिख रहे हैं, हम क्या करें। चलिए, तो मैं आपका ये कन्फ्यूजन आज दूर करने वाला हूँ। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अच्छा लगे तो कमेंट कर देना। इसी के साथ आप हमें इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। देखिएगा, जो धातु होती है वो आपकी तीन तरह से होती है। धातु के प्रकार हैं तीन, परस्मैपदी धातु, आत्मनेपदी धातु और उभयपदी धातु। जिन भी धातुओं के अंत में जो सफिक्स मतलब प्रत्यय, अगर परस्मैपद, अगर उसमें कौन सा प्रत्यय लगे, परस्मैपद प्रत्यय लगता है तो वो परस्मैपदी धातु होती है। अगर उसमें आत्मनेपद प्रत्यय लगता है तो वो आत्मनेपदी धातु होती है। और अगर ऐसी धातुएं जो परस्मैपद भी लग सकता है उनमें और आत्मनेपद, मतलब दोनों कॉमन है, चाहे ये लगा दो चाहे ये लगा दो, वो बुरा नहीं मानेगी वो धातु, तो वो उभयपदी होती है। उभय मीन्स होता है कॉमन, इंग्लिश में उभय मीन्स कॉमन होता है, हिंदी में उभय मतलब उभय मतलब जो दोनों में हो। तो समझ में आ गई बात। तो जनरली जो परस्मैपदी जो होती है हम इसको ही ज़्यादा पढ़ते हैं, और आपकी जो छोटी क्लासेज हैं उसमें भी आपका परस्मैपदी धातुएं ज़्यादा हैं। मतलब आत्मनेपदु धातु के बारे में कुछ कोई बात नहीं करता, और उभयपदी की तो कोई बात ही नहीं, क्योंकि उभयपदी भी एक प्रकार की परस्मैपदी है और आत्मनेपदी है। मतलब ये है कि धातुएं बेसिकली दो तरह की होंगी, आत्मनेपदी और परस्मैपदी। और, और कुछ धातु ऐसी हैं जिनमें आत्मनेपदे का फॉर्मूला लगा दो चाहे परस्मैपदे का फॉर्मूला लगा दो, वो बुरा नहीं मानेंगी। तो जब आप लकार बनाते हो, लकार वो तीता अंति सीता पटती पटते पठंती, तो क्या होता है कभी पठेत पठनते पठनते, ये अंते मनते देते। तो ये मैंने आपको पूरा, मैंने आपको लकार के जो वीडियोस हैं ना, लट लकार, लंग लकार, लोट लकार, लट लकार, ये पांच लकार जो आपके काम आते हैं जनरली, इसमें मैंने आपको परस्मैपद और आत्मनेपद ये दोनों के फॉर्मूले पे ट्रिक बताए हुए हैं। तो अगर आप चाहें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख के उनको समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं। जिनको भी टेट एग्जाम देना है और जिनके ही पेपर में सिलेबस में आत्मनेपद और परस्मैपद है, पहले मैं कंफ्यूज होता था, मैं खुद भी कंफ्यूज होता था कि मैं सोचता था परस्मै पद मतलब आपका पैसिव वॉइस और आत्मनेपद मतलब एक्टिव वॉइस। मैं इनको एक्टिव और पैसिव वॉइस समझता था और उभयपदी को मैं इम्पर्सनल वॉइस समझता था। मतलब वही आपका ये हो गया एक्टिव, पैसिव और इम्पर्सनल, मतलब कृत्यवाच, कर्मवाच और भाववाच समझता था। बट ऐसा नहीं है भैया, फिल्म ही अलग है। ये जो सेंट, ये जो है ना, ये धातुएं होती हैं टाइप, ये धातुओं के टाइप हैं जो आपके दस गण होते हैं। तो टोटल दस गण में से परस्मै पद, उसमें कुछ जो धातुएं होती हैं वो कुछ परस्मै पदी होती हैं, कुछ आत्मनेपदी होती हैं। परस्मै पद का फॉर्मूला अलग होता है लकार के लिए, आत्मनेपदी का फॉर्मूला अलग होता है। और ये सब एक्टिव वॉइस में जनरली बनती, मतलब एक्टिव मतलब जो नॉर्मली हम बनाते सेंटेंस उनकी बात हो रही है। तो गाइज ये आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि कौन सी धातु जो है वो आपकी परस्मै पदी है और कौन सी धातु जो है आपकी वो आत्मनेपदी है। और उभयपदी है तो कोई दिक्कत ही नहीं, और उनको भी ध्यान रखो क्योंकि उससे क्या होता है कि अगर आपको पता है तो फिर आप कंफ्यूजन नहीं होंगे कहाँ पे परस्मै पदी लगाना है और कहाँ पर आत्मनेपदी लगाना है। तो गाइस जैसे परस्मै पद धातु आपकी भू धातु होती है, भू, भू मतलब भूभव, भूमि से होता ना होना, भूभव होना, तो परस्मै पद धातु भू धातु होती है। वैसे ही आत्मनेपद धातु आपकी दीप धातु होती है, दीप, दीप मतलब होता है प्रकाश करना, टू शाइन। और उभयपदी धातु आपकी रुद्र, रुद्र धातु जो आपकी होती है वो आपकी उभयपदी होती है। उभयपदी रुद्र धातु में चाहे आप परस्मैपदी का फॉर्मूला लगाओ चाहे आत्मनेपदी का फॉर्मूला लगाओ, रुद्र में दोनों चल जाएंगे। बट भू में आप कभी भी आत्मनेपदी का फॉर्मूला लगा सकते हैं और दीप में कभी आप परस्मैपदी का फॉर्मूला नहीं लगा सकते। अब आप कह रहे हो सर कौन सी धातुएं हैं जो परस्मैपदी हैं और कौन सी धातुएं हैं जो आत्मनेपदी। धातुएं तो देखो बहुत सारी हैं, धातुएं अथाएं संस्कृत में कितनी धातुएं, बहुत सारी धातु होंगी, लेकिन कुछ ज़रूरी धातु हैं, कुछ आईएमपी धातु हैं, वो मैं उस पर आगे वीडियो बनाऊंगा अगर इस वीडियो पर अच्छा सपोर्ट देते हैं तो। अभी मेरा हाल फिलहाल मैं इस टॉपिक बस इतना समझाना चाह रहा हूँ कि परस्मै पद, आत्मनेपद और उभयपदी ये क्या होते हैं और इनमें क्या डिफरेंस होता है। तो ये जैसे जो लकार है, इसके पहले ही मैं वीडियो बना चुका हूँ आपके पूरे पांचों के पांचों लकार पे, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आप वहाँ सर जाकर उनको देखें, ज़रूर देख लें। अगर नहीं देखते हैं तो आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होने वाले हैं। तो गाइस बिल्कुल इतना ही डिफरेंस था, आपको सिर्फ पता होना चाहिए कि प्रत्यय जो लगते हैं, अगर जो आपका आत्मने प्रत्यय लगता है तो वो आत्मनेपदी धातु है, परस्मै पद लगता है तो परस्मैपदी धातु है, और दोनों में से कोई भी प्रत्यय लगा सकते हो तो वो उभयपद धातु होती हैं। ऐसे वो दस गण जो होते हैं आपके, दस गण जो दस गणों में जो धातुएं होती हैं, उन्हीं धातुओं में से पहले गण में आपकी दोनों हो सकती हैं, दूसरे में भी हो सकती हैं, तीसरे में हो सकती हैं। जैसे भू आपका ये पहला गण है, तो इसी तरीके से आत्मनेपद, परस्मैपद और उभयपदी में आपको अंतर समझ में आ गया होगा। तो गाइज अगर आपको और समझना और अंतर जानना है तो वीडियो जरूर जाकर देखें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। Thanks for watching.